नमस्कार, मैं हूं Pankaj Patel bright for solution से। अभी आपको आज मैं एक ये फॉन्ट्स जो Barcode Font कैसे क्रिएट करते हैं और Barcode Font के लिए आपको क्या करना रहेगा वो मैं बता रहा हूँ। देखो यहाँ के फॉन्ट में जाना है और ये जो डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ लिंक से आप डाउनलोड करेंगे, करेंगे तो आपको वहाँ से बहुत सारे फॉन्ट मिल जाएंगे। तो आपको क्या करना है, Barcode Font के लिए यहाँ पे नीचे की ओर आना है और यहाँ पे आपको शो होगा Barcode Font, ठीक है। तो उसके बाद आपको उसको डाउन इंस्टॉल कर लेना है। तो हम आपको बता रहा है कि Barcode Font कैसे इंस्टॉल करते हैं। तो अभी ये एल एम जी फॉन्ट आ रहा है, मोनो फॉन्ट आ रहा है, बहुत सारे फॉन्ट यहाँ पे हमने ऐड करके रखा है। तो यहाँ पे डिस्क्रिप्शन में जो भी फॉन्ट है उसको आप यूज़ कर सकते हो, ठीक है। तो Barcode Font वैसे रहेगा, मैं ढूंढ लेता हूँ। ओके, यहाँ पे Barcode Font शो नहीं हो रहा है, तो Barcode Font कौन सा है वो मैं देख लेता हूँ। हम यहाँ पे वर्ड ओपन कर रहे हैं, माइक्रोसॉफ्ट वर्ड 2007 हम यहाँ पे ओपन कर लेते हैं और यहाँ पे ये यहाँ पे क्लिक करेंगे तो यहाँ से जैसे ही स्क्रॉल करेंगे तो आपको पता चल जाएगा कि ये फॉन्ट Barcode Font कौन सा है, ठीक है। यहाँ पे जो इंस्टॉल किया होगा तो आपको यहाँ पे ये रहा Barcode Font, ठीक है। तो Barcode आईडी ऑटो मेंशन करके जो फॉन्ट है उसको Barcode Font करते हैं, ठीक है। तो अभी हम डायरेक्टली फॉन्ट के फोल्डर में आ जाते हैं। यहाँ पे ये रहा, सॉरी ये रहा, हम यहाँ से फॉन्ट के फोल्डर में चले जाते हैं और ये फॉन्ट्स के फोल्डर में हमने यहाँ पे देख लिया उसका नेम क्या था, आईडी ऑटो। तो यहाँ पे हम उसको फाइंड आउट कर लेते हैं। ये रहा फॉन्ट, ठीक है। यहाँ पे डबल क्लिक करेंगे, उसके बाद यहाँ पे इंस्टॉल करेंगे। यस, ये हमने पहले से इंस्टॉल किया था। तो यही फॉन्ट है कि जो आपको Barcode Font इंस्टॉल करके शो करेगा, ठीक है। उसके बाद आपको Barcode Font, barcode number create करना है तो कैसे करते हैं वो भी मैं आपको बता देता हूँ।
यहाँ पे मैं एक्सेल ओपन कर देता हूँ और यहाँ से कोई मैं वैसे मैं समझ लो कि ये मेरा मोबाइल नंबर समझ लो कि मैं कुछ ये नंबर डाल दिया, ठीक है ठीक है, ये नंबर डाल दिया तो नंबर के मैं मैं Barcode बना रहा हूँ। तो यहाँ पे सिलेक्ट करना है और उसके बाद आपको यहाँ से ड्रैग एंड ड्रॉप कर लेना है और सिलेक्ट कर लीजिए, ये रहा Barcode Font, ठीक है, ये क्लिक कर दिया। तो अभी आप देखेंगे यहाँ पे तो ये ऑटोमेटिकली नंबर का Barcode हो गया। तो वैसे ही कोई भी Barcode आप बना सकते हो और यहाँ से प्रिंट भी निकाल सकते हो और कहीं पे भी आपको Barcode शेयर करना है तो आसानी से शेयर कर सकते हो। तो thank you for watching YouTube channel, thank you. और Barcode को समझ लो कि आपको सीक्वेंस में आगे भी ले जाना है तो ये ऐसे लगा सकते हो। समझ लो कि यहाँ से आपको और भी यहाँ पे ड्रैग एंड ड्रॉप करना है तो लग सक, कर सकते हो। समझ लो कि ये नहीं जा रहा तो कॉपी पेस्ट कंट्रोल सी, यहाँ पे मैं पेस्ट कर देता हूँ और यहाँ पे कंट्रोल वी। तो यहाँ पे मैं क्या कर रहा हूँ, ये सीक्वेंस डाल देता हूँ कि थ्री आएगा, ठीक है। तो उसके बाद मैं दोनों को यहाँ पे कनेक्ट कर लेता हूँ और यहाँ पे ड्रैग कर लेता हूँ, तो ये ऑटो सीक्वेंस चला जाएगा। वैसे आप यहाँ पर जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपको शो होगा, ठीक है। तो ये सब सारे Barcode जनरेट हो गए। तो आई होप, आशा करता हूँ कि आपको समझ में आया होगा कि Barcode कैसे जनरेट करते हो और Barcode को आप कैसे बना सकते हो। Thank you for watching YouTube channel. आपको ये जो हमारी बताई हुई बात अच्छी लग रही है और सही आपको काम में आई है तो आप लाइक कीजिए और दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलिए। Thank you for watching YouTube channel, thank you.